हेलो फ्रेंड्स, आपका हमारे यूट्यूब चैनल हैप्पी हेयर में स्वागत है। आज हम जिस टॉपिक पे बात करने जा रहे हैं वो है देसी शुद्ध शहद के क्या क्या फ़ायदे हैं और शहद में पाए जाने वाले पोषक तत्व क्या क्या हैं। तो चलिए वीडियो को आगे बढ़ाने से पहले मैं हमेशा की तरह आप सभी से रिक्वेस्ट करूँगी, अगर आपको मेरी वीडियो पसंद आए तो प्लीज़ आप हमारे हैप्पी हेयर चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करें ताकि हेल्थ और हेयर से रिलेटेड सारी जानकारी आपको मिलती रहे। तो चलिए वीडियो को आगे बढ़ाते हैं और सबसे पहले जानते हैं शहद में जा पाए जाने वाले पोषक तत्व क्या क्या हैं। शहद ज़रूरी पोषक तत्वों, खनिजों और विटामिन का भंडार है। शहद में मुख्य रूप से फ्रक्टोज पाया जाता है। इसके अलावा इसमें carbohydrate, riboflavin, niacin, vitamin B six, vitamin C और एमिनो एसिड भी पाए जाते हैं। एक चम्मच 21 ग्राम शहद में लगभग चौंसठ कैलोरी और 17 ग्राम शुगर होता है। शहद में फैट, फाइबर और प्रोटीन बिल्कुल भी नहीं होता है। शहद में पाए जाने वाले इतने पोषक तत्व होने पर आप इनके फ़ायदों के बारे में अंदाज़ा लगा ही चुके होंगे। तो चलिए शहद के फ़ायदों के बारे में बात करते हैं। शहद के फ़ायदों को देखते हुए ही आयुर्वेद में इसे अमृत समान माना गया है। छोटे बच्चों से लेकर वयस्क तक शहद सभी के लिए उतना ही ज़रूरी है। नियमित रूप से शहद खाने से रोग प्रतिरोधक क्षमता बढ़ती है, जिससे कई तरह की संक्रामक बीमारियों से बचाव होता है। आइए शहद के प्रमुख फ़ायदों के बारे में विस्तार से जानते हैं। नंबर एक, अगर आपको खांसी कई दिनों से ठीक नहीं हो रही है तो आप शहद का इस्तेमाल करें। यह खांसी से आराम दिलाने की असरदार घरेलू दवा है। शहद में मौजूद एंटीबैक्टीरियल गुण संक्रमण को बढ़ने से रोकते हैं। साथ ही यह कफ को पतला करती है, जिससे कफ आसानी से बाहर निकल जाता है। नंबर दो, कटने, छिलने या जल जाने पर भी शहद का उपयोग करना बहुत लाभकारी है। शहद में मौजूद एंटीसेप्टिक्स गुण जले हुए हिस्से को जल्दी ठीक करते हैं। नंबर तीन, अगर आप बढ़ते वजन, मोटापे से परेशान हैं तो शहद के सेवन से आप अपना वजन कम कर सकते हैं। आपकी जानकारी के लिए बता दें कि शहद में वसा बिल्कुल नहीं होता है। नंबर चार, रोग प्रतिरोधक क्षमता बढ़ाने में शहद में ज़रूरी एंटीऑक्सीडेंट्स की मात्रा काफ़ी ज़्यादा होती है। इसमें मौजूद एंटीऑक्सीडेंट्स दिल के लिए भी बहुत फ़ायदेमंद है और दिल से जुड़ी कई तरह की बीमारियों से बचाव करते हैं। इसके अलावा शहद का मुख्य काम शरीर की रोग प्रतिरोधक क्षमता को बढ़ाना है। इम्यूनिटी पावर मजबूत होने से कई तरह की संक्रामक बीमारियों से बचाव होता है। नंबर पाँच, अगर आप अपने चेहरे को खूबसूरत बनाना चाहते हैं तो शहद का मास्क आप अपने चेहरे पर लगाकर पंद्रह मिनट तक सुखा के फिर धो लें। यकीन मानिए, शहद में एंटीऑक्सीडेंट्स की मात्रा अधिक होती है, जिसके कारण आपके चेहरे से सभी दाग धब्बे और झुर्रियाँ कुछ हफ्तों में ही ख़त्म हो जाती हैं। नंबर छः, बालों की समस्या में भी शहद अमृत समान है। अगर दही में एक चम्मच शहद डालकर सिर की मालिश की जाए तो कुछ दिनों में आपके हेयर से संबंधित सारी समस्या जड़ से ख़त्म हो जाएंगी, क्योंकि शहद में विटामिन सी तत्व मौजूद होते हैं। अगर आपको इनमें से कोई भी समस्या है और आप देसी शुद्ध शहद या जंगली शहद मंगवाने के इच्छुक हैं तो स्क्रीन पे दिए हमारे नंबर पे seven three double six eight two nine five two seven पे संपर्क करें। आज के लिए बस इतना ही। अगले वीडियो में हेल्थ और हेयर से रिलेटेड और जानकारी लेकर प्रस्तुत होंगे। तब तक के लिए अलविदा। धन्यवाद।